Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम कंप्लीट modern history देखेंगे जो आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होगी। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? तो ये अकबर द्वितीय ने दी थी, अकबर सेकंड ने दी थी। और इन्हें किन किन नामों से जाना जाता है राजा राम मोहन राय को? तो इन्हें प्रथम आधुनिक पुरुष कहा जाता है, इन्हें युगदूत कहा जाता है। तो ये उपाधियाँ इनको दी गई हैं। नेक्स्ट है, इनकी मृत्यु कहाँ हुई थी राजा राम मोहन राय की? तो इंग्लैंड में ब्रिस्टल में इनकी मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट है, राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना कब की थी? तो 1815 में राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना की थी। पहली बार इनकी कोई जो अपनी एक सभा थी, अपनी संस्था थी आत्मीय सभा। नेक्स्ट है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो राजा राम मोहन राय ने की थी, 1828 में की थी। आत्मीय सभा की 1815 में, उसके बाद ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में। आगे चलेंगे, भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो केशव चंद्र सेन थे। इन्होंने अठारह में भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना की थी, ब्रह्म समाज से अलग होकर, क्योंकि इनके और देवेंद्र नाथ टैगोर के बीच थोड़ा मतभेद हो गया था तो ये अलग हो गए थे और अपना भारतीय ब्रह्म समाज बना लिया था। और जो पुराना वाला रह गया वो रह गया आदि ब्रह्म समाज, जिसका नेतृत्व किया था देवेंद्र नाथ टैगोर ने। तो मेन ब्रह्म समाज जो है उसकी स्थापना 1828 में हुई थी, जिसके संस्थापक राजा राम मोहन राय थे। बाद में इससे अलग होकर केशव चंद्र सेन ने भारतीय ब्रह्म समाज बनाया था और जो बाकी बचा रह गया वो है आदि ब्रह्म समाज, जिसका नेतृत्व किया था देवेंद्र नाथ टैगोर ने। नेक्स्ट है, यंग बंगाल आंदोलन से संबंधित प्रमुख व्यक्ति कौन है? तो इनका नाम है Henry Vivian Derozio. Henry Vivian Derozio Hindu college में एक अध्यापक थे और ये भारतीय जो आंदोलन थे उससे थोड़ी सी सहानुभूति रखते थे। आगे चलेंगे, आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी? 1875 में स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी, जिनका नारा था वेदों की ओर लौटो। इनकी पुस्तक एक प्रसिद्ध है जिसका नाम है सत्यार्थ प्रकाश। नेक्स्ट है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ सत्तानबे में हुई थी, 1997 में हुई थी। इसकी स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने, स्वामी विवेकानंद ने। और इनका एक प्रवचन बहुत प्रचलित है शिकागो में, जो उन्होंने प्रवचन दिया था, और ये कब दिया था पूछा जा सकता है, तो नाइनटी, एटीन नाइन्टी थ्री में, अठारह सौ तिरानवे में। फिर है, प्रार्थना समाज की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ सड़सठ में हुई थी, 1867 में। महादेव गोविंद रानाडे ने इसकी स्थापना की थी प्रार्थना समाज की। अभी अठारह सौ सड़सठ की जगह कभी-कभी 1870 भी लिखा मिल सकता है, लेकिन जो मेन है अठारह सौ सड़सठ ही है। महादेव गोविंद रानाडे या फिर एम जी रानाडे को रास-, सांस्कृतिक पुनर्जागरण का अग्रदूत भी कहा जाता था। इन्होंने पूना में दक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना भी की थी। इन्होंने पूना सार्वजनिक सभा की भी स्थापना की थी 1870 में। तो ये वाला ईयर पूछा जाता है, पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना कब हुई थी? 1870 में। किसने की थी? एम जी रानाडे ने। नेक्स्ट है, थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? तो 1875 में, 1875 में। किसने स्थापना की थी? मैडम ब्लावट्स्की और कर्नल अल्काट ने। इसकी स्थापना, थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना इन दोनों लोगों ने मिलकर की थी 1875 में। और इसकी सदस्य एनी बेसेंट भी बनी थी। कब बनी थी? अठारह सौ नवासी में।
बाद में जब ये शिकागो के सम्मेलन में शामिल होने के लिए 1893 में गई थी, उसके बाद ये भारत आ गई और बाद में ये अध्यक्ष भी बनी थी थियोसॉफिकल सोसाइटी की। इनके प्रमुख पत्र हैं कुछ कॉमनवील और न्यू इंडिया। कॉमन व्हील और न्यू इंडिया किसके पत्र हैं? तो थियोसॉफिकल सोसाइटी की एक सदस्य या जो बाद में अध्यक्ष बनी एनी बेसेंट के ये पत्र हैं। आगे चलेंगे। अलीगढ़ आंदोलन से संबंधित प्रमुख नेता कौन थे? तो सर सैयद अहमद खान थे, जिन्होंने मुस्लिम जो रीति रिवाज थे या फिर जितनी भी चीज़ें थी उनमें सुधार किया था स्वामी सर सैयद अहमद खान ने। इसके अलावा इन्होंने मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की थी 1875 में, जिसका बाद में नाम बदल के अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी हुआ था 1920 में। तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की स्थापना कब हुई थी? 1920 में, जो कि किसका एक परिवर्तित रूप था? मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज का, जो कि 1875 में बना था। किसने स्थापना की थी? सर सैयद अहमद खान ने। नेक्स्ट है, अहमदिया आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो मिर्ज़ा गुलाम अहमद थे अहमदिया आंदोलन के प्रवर्तक। इन्होंने ये आंदोलन चलाया था अठारह सौ नवासी में, 1889 में। देवबंद आंदोलन के नेता कौन थे प्रमुख? तो मोहम्मद कासिम नानौतवी और रशीद अहमद गंगोही थे। इन्होंने ये आंदोलन चलाया था अठारह में। देवबंद जगह कहाँ पे है? तो उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में स्थित है। कब आंदोलन नहीं चला था? अठारह में। नेक्स्ट है, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो 1873 में ज्योतिबा फुले ने इसकी स्थापना की थी। ज्योतिबा फुले की एक प्रसिद्ध पुस्तक है जिसका नाम है गुलामगिरी। इसके अलावा एक और पुस्तक है जिसका नाम है सार्वजनिक सत्यशोधन, सत्यधर्म, सार्वजनिक सत्यधर्म। नेक्स्ट है, गुलामगिरी ज़्यादा पूछी जाती है, ज्योतिबा फुले की पुस्तक है। इन्होंने सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी अठारह में। आत्मसम्मान आंदोलन की स्थापना किसने की थी? ईवी रामास्वामी नायकर ने, और ये 1920 के दशक में स्थापना हुई थी, पूछा जा सकता है। इनका एक उपनाम भी है पेरियार, ईवी रामास्वामी नायकर पेरियार। नेक्स्ट है, नेटिव मैरिज एक्ट की स्थापना कब हुई थी? यह एक्ट कब बना था? तो अठारह में बना था, 1872 में, जिसमें अंतरजातीय विवाह वगैरह किया जा सकता था। शारदा एक्ट कब बना था? ये उन्नीस सौ उनतीस में बना था शारदा एक्ट, और ये लागू हुआ था 1930 में, जिसमें लड़की और लड़के की आयु को निर्धारित किया गया था, विवाह की आयु को। तो लड़की की आयु 14 वर्ष रखी गई थी, लड़के की आयु 18 वर्ष रखी गई थी। नेक्स्ट है, कांग्रेस की स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? तो ए ओ ह्यूम को दिया जाता है। इन्होंने कांग्रेस की स्थापना की थी, कब की थी? अठारह सौ पचासी में। कहाँ से ये स्थापना हुई थी? पहली बार जो इसका अधिवेशन हुआ था गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज मुंबई में इसका अधिवेशन हुआ था पहला वाला। आगे चलेंगे, जब कांग्रेस की स्थापना हुई थी उस टाइम पे इसका नाम क्या था? तो पहले इसका नाम कांग्रेस नहीं था, इसका नाम था भारतीय राष्ट्रीय संघ। बाद में किसके कहने पर इसका नाम कांग्रेस रखा गया? तो दादा भाई नौरोजी के कहने पर इसका नाम कांग्रेस पड़ा। नेक्स्ट है, कांग्रेस को किसने सेफ्टी वॉल का आ, की संज्ञा दी है? एक सिद्धांत दिया था, सेफ्टी वॉल का सिद्धांत, कहा था कि अंग्रेज जो है एक अलग से कांग्रेस बना रहे हैं जिनसे उनकी सुरक्षा रहे, उन पे भारतीय जो है ज़्यादा विरोध ना कर सके उनका। तो ये किसने कहा था? तो लाला लाजपत राय ने कहा था अपनी पुस्तक यंग इंडिया में। यंग इंडिया एक पत्र का नाम भी है। यंग इंडिया पत्र किसका है? गांधी जी का। यंग इंडिया पुस्तक किसकी है? लाला लाजपत राय की। आगे चलेंगे, कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। अठारह सौ पचासी में अध्यक्ष थे ये, दिसंबर में हुआ था अधिवेशन। लगभग जितने अधिवेशन हुए थे सभी दिसंबर में ही होते थे। और इसमें कितने प्रतिनिधि शामिल थे? तो 72 लोग इस अधिवेशन में, पहले वाले अधिवेशन में 72 लोग शामिल थे। अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो अभी हमने देखा गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय जो कि मुंबई में स्थित था। आगे चलेंगे, द्वितीय अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? दादा भाई नौरोजी। और ये अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था। पहला वाला बम्बई में हुआ, दूसरा कलकत्ता में हुआ अठारह सौ छियासी में। तृतीय अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। और ये पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे कांग्रेस के। ये वाला अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? तीसरा वाला मद्रास में अठारह सौ सत्तासी में। पहला अठारह सौ पचासी में मुंबई, मुंबई में, दूसरा कलकत्ता में हुआ छियासी में, फिर तीसरा हुआ सत्तासी में मद्रास में। आगे चलेंगे, चतुर्थ अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो जॉर्ज यूल थे और ये पहले यूरोपीय या फिर पहले अंग्रेज अध्यक्ष थे। ये वाला अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? इलाहाबाद में। कब हुआ था? अठारह सौ अट्ठासी में, 1888 में। और इसी अधिवेशन में, चौथे अधिवेशन में पहली बार कांग्रेस के मंच से हिंदी में भाषण दिया गया था। और ये हिंदी में भाषण किसने दिया था? लाला लाजपत राय ने। आगे चलेंगे, पहली बार वंदे मातरम कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया था? तो ये अठारह सौ छियानवे के अधिवेशन में, जो कि कलकत्ता में हुआ था। इसके अध्यक्ष थे रहमतुल्लाह सयानी। रहमतुल्लाह सयानी जब कांग्रेस के अध्यक्ष थे अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता अधिवेशन में, तब पहली बार वंदे मातरम कांग्रेस से गाया गया। नेक्स्ट है, कांग्रेस के 1899 के लखनऊ अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? यहाँ पे जितने भी अधिवेशन पूछे जा सकते हैं, यूपी के ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं अगर कोई यूपी का एग्जाम दे रहा है तो, तो सारे अधिवेशन इंपॉर्टेंट वाले यहाँ पे कवर कर लिए गए हैं। 1899 के लखनऊ अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? रमेश चंद्र दत्त। कांग्रेस के किस अधिवेशन में बंग भंग और कर्जन की निंदा की गई थी? तो कर्जन ने लागू किया था बंग भंग आंदोलन, जिसमें बंगाल का विभाजन किया गया था 1905 में। और ये जो इसकी निंदा की गई थी बंग भंग की, ये कांग्रेस के बनारस अधिवेशन में की गई थी, जो कि 1905 में हुआ था। इसके अध्यक्ष कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले इसके अध्यक्ष थे। नेक्स्ट है, स्वराज शब्द का प्रयोग कांग्रेस के मंच से पहली बार कब किया गया था? तो 1906 के अधिवेशन में, कलकत्ता अधिवेशन में किया गया था। 1906 का अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? कलकत्ता में। इसके अध्यक्ष थे दादा भाई नौरोजी। यहाँ से पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया। नेक्स्ट है, और पहली बार अगर पूछा जाए स्वराज शब्द की दिया किसने था, किसका एक सोच थी स्वराज, तो दयानंद सरस्वती की सोच थी। नेक्स्ट है, बंगाल विभाजन की घोषणा कब हुई थी? तो 19 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा हुई। स्वदेशी आंदोलन और बहिष्कार प्रस्ताव कब पास हुआ था? तो इसी के विरोध में, बंगाल विभाजन के विरोध में जो बंगाल के व्यक्ति थे, जितने भी लोग थे बुद्धिजीवी, वो सब इकट्ठा हुए थे टाउन हॉल में। टाउन हॉल कलकत्ता में, वहाँ पे इकट्ठा हुए और इन्होंने बंगाल के विभाजन के विरोध में एक प्रस्ताव पारित किया जो कि था बहिष्कार प्रस्ताव, और इसके अलावा स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत की थी। तो कब इकट्ठा हुए थे ये लोग? 7 अगस्त 1905 को। 7 अगस्त 1905 को दोनों प्रस्ताव पारित हुए। नेक्स्ट है, बंगाल विभाजन किस दिन प्रभावी हुआ था? तो 16 अक्टूबर 1905 को प्रभावी हुआ था। इसकी घोषणा हो गई थी 19 जुलाई को, उसके बाद विरोध हुआ 7 अगस्त को। जुलाई में घोषणा हुई, 7 अगस्त को विरोध हुआ और ये प्रभावी कब हो गया? तो 16 अक्टूबर 1905 को। भारतीयों ने किस दिन शोक दिवस और राखी दिवस के रूप में मनाया? तो राखी दिवस मनाने के लिए कहा था रविंद्रनाथ टैगोर ने, कहा कि बंगाल को विभाजित किया जा रहा है लेकिन हम अपनी एकता का प्रतीक परिचय देंगे, एक दूसरे को राखी बांधेंगे। तो ये दिन कब मनाया गया था? 16 अक्टूबर 1905 को, जिस दिन बंगाल विभाजन प्रभावी हुआ था। नेक्स्ट है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो दिसंबर 1906 में हुई थी, ढाका से इसकी स्थापना की गई थी। फिर है अभिनव भारत समाज की स्थापना कब हुई थी? तो इसका स्थापना हुई थी वी डी सावरकर ने की थी 1904 में। अभिनव भारत की स्थापना किसने की थी? वी डी सावरकर ने 1904 में। नेक्स्ट है, अनुशीलन समिति की स्थापना किसने की थी? तो वरेंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र दत्त ने की थी। कब की थी? 1907 में। अनुशीलन समिति की स्थापना वरेंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र दत्त 1907 में। नेक्स्ट है, कांग्रेस के नरम दल और गरम दल का विभाजन किस अधिवेशन में हुआ था? तो सूरत अधिवेशन में हुआ था 1907 में। यहाँ पे ईयर ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ईयर याद रहेगा तो हो सकता है कहाँ पे ये लोकेशन थी, कहाँ पे ये अधिवेशन हुआ वो याद आ जाए। तो 1907 के अधिवेशन में विभाजन हुआ था और ये अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? सूरत में। इसके अध्यक्ष कौन थे? रास बिहारी घोष। सूरत अधिवेशन के अध्यक्ष थे रास बिहारी घोष, जिसमें नरम दल और गरम दल अलग हो गए थे। और ये अलग क्यों हुए थे, इसके कुछ उस टाइम पे तात्कालिक कारण थे। गरम दल के लोग लाला लाजपत राय को अध्यक्ष बनाना चाहते थे। इसके अलावा जो बहिष्कार आंदोलन है उसको और जितने भी आंदोलन होते थे उसको सब पूरे देश में फैलाना चाहते थे, लेकिन ये नरम दल वाले लोग ऐसा नहीं करना चाहते थे और नरम दल के ही व्यक्ति को किसी अध्यक्ष बनाना चाहते थे। आगे चलेंगे, कांग्रेस के इलाहाबाद अधिवेशन में जो कि 1910 में हुआ था इलाहाबाद अधिवेशन, इसके अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष थे विलियम वेडरबर्न। विलियम वेडरबर्न। इसके अलावा एक और अभी हमने अधिवेशन देखा था जो कि इलाहाबाद में हुआ था, जिसके जो अध्यक्ष थे जॉर्ज यूल थे। जॉर्ज यूल उसमें अध्यक्ष थे, यहाँ पे हैं विलियम वेडरबर्न। आगे चलेंगे, मार्ले मिंटो सुधार कब आया था? 1909 में। इसमें मुस्लिमों के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्र की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार जन गण मन गाया गया था? तो पहली बार हमारा राष्ट्रगान जो है गाया गया था कलकत्ता अधिवेशन में 1911 में, जिसके अध्यक्ष थे विशन नारायण धर। विशन नारायण धर 1911 अधिवेशन के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में लॉर्ड विलिंगटन ने भाग लिया था, जो कि बाद में वायसराय भी बने थे? पूछा जाता है कि कौन से ऐसा, कौन सा ऐसा अधिवेशन था जिसमें किसी वायसराय ने पार्टिसिपेट किया था? तो लॉर्ड विलिंगटन ने पार्टिसिपेट किया था, लेकिन उस टाइम पे ये अध्यक्ष नहीं थे, वायसराय नहीं थे, बाद में बने थे। 1915 के अधिवेशन में, मुंबई अधिवेशन में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। उस उस टाइम पे मुंबई का नाम मुंबई नहीं था, बम्बई था, तो वही पढ़िएगा। नेक्स्ट है, नरम दल और गरम दल का एकीकरण कब हुआ था और उसके अलावा मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में समझौता कब हुआ था, कौन से अधिवेशन में? तो लखनऊ अधिवेशन में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच भी समझौता हो गया, नरम दल और गरम दल भी पास में आ गए थे। और ये कब हुआ था ये अधिवेशन? तो 1916 में हुआ था लखनऊ अधिवेशन, जिसके अध्यक्ष थे अंबिका चरण मजूमदार। अंबिका चरण मजूमदार का जो 1916 का अधिवेशन था लखनऊ वाला, वहीं पे सब लोग पास आए थे।
नेक्स्ट है, गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी? 1913 में। किसने किसने स्थापना की थी? तो लाला हरदयाल इसमें शामिल थे, रामचंद्र थे, बरकतुल्ला थे और ये स्थापना की गई थी सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में। गदर पार्टी की स्थापना अमेरिका में हुई थी सैन फ्रांसिस्को में 1913 में। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? तो ये थे गोपाल कृष्ण गोखले और 1911 में इन्होंने सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी। लोकहितवादी, लोकहितवादी उपनाम से किसे जाना जाता है? तो गोपाल हरि देशमुख को लोकहितवादी उपनाम से जाना जाता है। बाल गंगाधर तिलक ने होम रूल लीग की स्थापना कब की थी? तो अप्रैल 1916 में इन्होंने होम रूल लीग की स्थापना की थी। कहाँ पे की थी? तो पूना में की थी। बाल गंगाधर तिलक की होम रूल लीग, लीग अलग थी, एनी बेसेंट की होम रूल लीग अलग थी। इन्होंने अपनी स्थापना कब की थी? एनी बेसेंट की होम रूल की स्थापना सितंबर 1916 में हुई थी मद्रास में। इनकी जो है मद्रास में थी, बाल गंगाधर तिलक की पूना में थी। पहले किसकी स्थापना हुई? तो बाल गंगाधर तिलक की, बाद में एनी बेसेंट वाली होम रूल की स्थापना हुई थी। लेकिन ज़्यादा लोग किसमें शामिल थे? तो एनी बेसेंट वाले में ज़्यादा लोग शामिल थे। नेक्स्ट है, बाल गंगाधर तिलक ने को किसने भारतीय शांति का जन्मदाता कहा था? तो वेलेंटाइन सिरोल ने कहा था। इनकी एक प्रसिद्ध पुस्तक है जिसका नाम है इंडिया अनरेस्ट। वेलेंटाइन सिरोल की पुस्तक का नाम है इंडिया अनरेस्ट। नेक्स्ट है, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक के पत्र कौन कौन से हैं जो फेमस हैं? तो मराठा एक पत्र है, दूसरा है केसरी। मराठा अंग्रेजी भाषा में लिखा जाता था, केसरी मराठी भाषा में लिखा जाता था। इसमें कंफ्यूजन होता है कि मराठा अंग्रेजी मराठी में लगता है, लेकिन मराठा अंग्रेजी में होता था, केसरी मराठी में होता था। इनकी प्रसिद्ध पुस्तक है जिसका नाम है गीता रहस्य। इनका नारा था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा। नेक्स्ट है, गरम दल के प्रमुख व्यक्ति कौन थे? तो बाल बाल पाल थे, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल। नेक्स्ट है, ये फेमस वाले हैं, वैसे बहुत लोग गरम दल में शामिल थे, ये फेमस है। कांग्रेस के किस अधिवेशन में एनी बेसेंट पहली महिला अध्यक्ष बनी थी? तो 1917 के अधिवेशन में, जो कि कलकत्ता में हुआ था। कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार 1917 में एनी बेसेंट पहली महिला अध्यक्ष बनी। बाद में भारतीय महिला भी आएगा तो 1925 आएगा, सरोजनी नायडू आगे देखेंगे। कांग्रेस का एक नया अधिवेशन, नया संविधान बना था और सहयोग आंदोलन का अनुमोदन पारित हो गया था, मतलब असहयोग आंदोलन को एक्सेप्ट कर लिया गया था और कांग्रेस का एक नया संविधान आया था किस अधिवेशन में? तो नागपुर अधिवेशन था 1920 में। नेक्स्ट है, गांधी जी भारत कब आए थे? तो वैसे तो ये पहले भी आ चुके थे कई बार भारत, लेकिन ये पहली बार जो पूरी तरह से आए थे वो 9 जनवरी 1915 को आए थे, 9 जनवरी 1915 को। गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो इनके गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले। जब ये आए तब इन्होंने इनको कहा, गांधी जी को कहा गोपाल कृष्ण गोखले ने कि एक साल तक आप बस चीज़ें देखिए और सुनिए क्या चीज़ हो रही है, कुछ बोलिए नहीं। तो इन्होंने एक साल तक केवल सभी चीज़ें देखी थी क्या हो रहा है भारत में। गांधी जी का भारत में पहला सत्याग्रह कौन सा था? तो ये था चंपारण सत्याग्रह 1917 में। जितने भी किसान आंदोलन से संबंधित सत्याग्रह हैं, एक अलग किसान आंदोलन नाम से वीडियो बना दिया है, लेखपाल वाली प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, या फिर किसान आंदोलन Breaktime Classes नाम से सर्च कर सकते हैं, सभी जो हैं किसान आंदोलन आपको मिल जाएंगे। गांधी जी द्वारा पहली बार भूख हड़ताल कब की गई थी? तो अहमदाबाद मिल जो आंदोलन था 1918 में हुआ था, इसमें पहली बार इन्होंने भूख हड़ताल की थी।
गांधी जी द्वारा खेला, खेड़ा आंदोलन कब किया गया था? तो ये भी 1918 में किया गया था, लेकिन अहमदाबाद मिल के बाद में। ये दोनों खेड़ा और अहमदाबाद मिल दोनों गुजरात से संबंधित हैं, चंपारण जो है ये बिहार से संबंधित है। नेक्स्ट है, गांधी जी द्वारा किस एकमात्र कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी? तो ये 1924 का अधिवेशन था, बेलगाम में हुआ था। बेलगाम कहाँ पे है? तो कर्नाटक में है। इससे पहले भी ये 1901 के अधिवेशन में भी शामिल हो चुके थे, लेकिन अध्यक्षता सिर्फ उन्होंने 1924 वाले अधिवेशन की की थी। नेक्स्ट है, ये 1901 में जब अधिवेशन में शामिल हुए थे तभी पूरी तरह से भारत वापस नहीं आए थे, केवल वहाँ से अटेंड करने के लिए आए थे या फिर किसी काम से आए थे। इन्होंने अटेंड किया था 1901 का अधिवेशन। रोलेट एक्ट अधिनियम कब बना था? तो ये 1919 में बना था, जिसे बिना अपील बिना दलील का कानून कहा जाता था, जिसमें बिना किसी ठोस सबूत के अगर किसी को शक के बिना पे ही गिरफ्तार कर लिया जाता था, तो इसीलिए इसे अपील बिना अपील बिना दलील का कानून कहा गया। इसी के आधार पर जो सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल को भी गिरफ्तार किया गया था। इसके विरोध में एक सत्याग्रह चलाया था गांधी जी ने, जिसका नाम था रोलेट सत्याग्रह। ये भी 1919 में ही चला था। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो ते-, तेरह अप्रैल 1919 को हुआ था, जिसमें सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल की गिरफ्तारी के विरोध में लोग बाग में इकट्ठा होकर अपना विरोध कर, प्रकट कर रहे थे शांतिपूर्ण तरीके से, जिन पर गोली चलाई गई। उसके बाद फिर ये इसे हत्याकांड का नाम दिया गया। काफ़ी लोगों की इसमें बहुत ज़्यादा लोगों की मृत्यु हो गई इसलिए। आगे चलेंगे, जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध, विरोध में किसने क्या-क्या किया था? तो नाइटहुड, जिसमें सर की उपाधि दी जाती है, वो रविंद्रनाथ टैगोर ने वापस कर दी थी। इसके अलावा वायसराय की कार्यकारिणी से इस्तीफा किसने दिया था? शंकरन नायर ने। आगे चलेंगे, जलियांवाला बाग जांच के लिए जो ब्रिटिश एक कमेटी बनी थी उसका नाम क्या था? तो इसका नाम था हंटर कमेटी। हंटर कमेटी बनी थी ब्रिटिश जो अंग्रेजों की तरफ से, तो ये बनी थी जलियांवाला बाग जांच के लिए, जिसमें बाद में इन्होंने ज़्यादा कुछ किया नहीं, उसके बाद कोई ज़्यादा इन लोग को सज़ा भी नहीं हुई। ऐसा कहा गया कि ये बस उस टाइम के लिए ये सही था। आगे चलेंगे, खिलाफत आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो मौलाना मोहम्मद अली थे, शौकत अली थे, इसके अलावा अबुल कलाम आज़ाद, ये मेन व्यक्ति थे खिलाफत आंदोलन के। 1918-1919 के बीच में हुआ था ये। इसमें गांधी जी ने भी सहयोग किया था, जिसका काफ़ी लोगों ने विरोध भी किया था, जिन्ना ने भी इसका विरोध किया था। आगे चलेंगे, अल हिलाल और कॉमरेड किसकी पत्रिकाएं थी? तो ये अबुल कलाम आज़ाद की पत्रिका थी। नेक्स्ट है, खिलाफत आंदोलन के दौरान किसने हाजिर उल मुल्क की उपाधि त्याग दी थी? तो हकीम अजमल खान ने ये उपाधि त्यागी थी। और कब त्यागी थी, किस आंदोलन के दौरान? खिलाफत आंदोलन के दौरान। असहयोग आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? 1 अगस्त 1920 को। 1 अगस्त 1920 को ही एक बहुत दुखद घटना हुई थी, बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु हुई थी और उसी दिन असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुई थी। ये भी पूछा जाता है कि अंतिम बार बाल गंगाधर तिलक ने किस अधिवेशन में पार्टिसिपेट किया था? तो 1919 के अधिवेशन में। और एक चीज़ ये भी आता है कि निम्न में से कौन एक बार भी कांग्रेस का अध्यक्ष नहीं बना, तो यही मेन व्यक्ति हैं बाल गंगाधर तिलक। महान थे काफ़ी, लेकिन ये कभी कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं बने थे। नेक्स्ट है, असहयोग आंदोलन की शुरुआत में ही किसने अपनी उपाधि वापस कर दी थी? तो गांधी जी ने अपनी कैसरे हिंद की उपाधि वापस कर, कर दी थी, जो कि उन्हें मिली थी जब इन्होंने प्रथम विश्व युद्ध के दौरान काफ़ी लोगों को भर्ती कराया था सेना में, काफ़ी भारतीयों को। उसके बाद इन्हें कैसरे हिंद की उपाधि दी गई थी, लेकिन असहयोग आंदोलन के दौरान इन्होंने अपनी उपाधि वापस कर दी थी। इसके अलावा एक व्यक्ति जिनका नाम है जमुना लाल बजाज, इनको भी एक उपाधि मिली थी राय बहादुर, वो इन्होंने वापस कर दी थी। आगे चलेंगे। असहयोग आंदोलन के दौरान राष्ट्रीय शिक्षा आधारित विद्यालय खोले गए, मतलब ब्रिटिश जो शिक्षा थी उसका विरोध किया गया था असहयोग आंदोलन के दौरान। जितनी भी चीज़ें थी सबका विरोध किया गया था, विदेशी कपड़े वगैरह सबका विरोध। लेकिन कुछ राष्ट्रीय शिक्षा आधारित विद्यालय खोले गए, इनमें शामिल हैं काशी विद्यापीठ, बिहार विद्यापीठ, गुजरात विद्यापीठ, महाराष्ट्र विद्यापीठ और अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, जो कि पहले मुस्लिम Anglo Oriental Anglo Oriental College था जिसका नाम बदला गया था, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी किया गया था। ये सब किसके दौरान हुआ, किस आंदोलन के दौरान? असहयोग आंदोलन के दौरान। आगे चलेंगे। काशी विद्यापीठ की स्थापना किसने की थी? तो शिव प्रसाद गुप्ता ने की थी, जिनकी एक उपाधि है राष्ट्र रत्न, इनको राष्ट्र रत्न भी कहा जाता है। नेक्स्ट है चौरी चौरा घटना घटना या फिर इसे अब क्रांति का नाम दे दिया गया है। चौरी चौरा कांड को अब चौरी चौरा क्रांति कहा जाता है और इसके लिए एक डेट डिसाइड हो गई है चार फरवरी 1922। कहीं कहीं पाँच फरवरी लिखा रहता है, कहीं चार फरवरी, लेकिन अब जो मेन माना जाता है वो चार फरवरी माना जाने लगा। और ये कहाँ पे हुई थी? गोरखपुर में। नेक्स्ट है असहयोग आंदोलन को वापस कब लिया गया? तो इसी घटना से, चौरी चौरा घटना से व्यतीत होकर यहाँ पे काफ़ी हिंसा हुई थी, इसलिए असहयोग आंदोलन गांधी जी ने वापस ले लिया था 12 फरवरी 1922 को। घटना हुई 4 फरवरी को, ये वापस कब लिया गया असहयोग आंदोलन? आंदोलन 12 फरवरी 1922 को। बाद में मार्च में इनको गिरफ्तार भी कर लिया गया था गांधी जी को, काफ़ी असंतोष भी फैल गया था क्योंकि इन्होंने आंदोलन वापस ले लिया था। आगे चलेंगे। स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई थी? तो 1 जनवरी 1923 को हुई थी। इसके अध्यक्ष थे चितरंजन दास और महासचिव थे मोतीलाल नेहरू। अध्यक्ष थे चितरंजन दास, महासचिव मोतीलाल नेहरू। इन्हीं दोनों लोगों ने मिलकर स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में की थी। नेक्स्ट है, इसी स्वराज पार्टी के एक प्रमुख व्यक्ति थे जिनका नाम था विट्ठल भाई पटेल। ये सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के पहले भारतीय अध्यक्ष बने थे। तो स्वराज पार्टी की पहली सफलता थी ये विट्ठल भाई पटेल को सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का अध्यक्ष बनाना, 1924 में बने थे। नेक्स्ट है, प्रथम भारतीय महिला कांग्रेस अध्यक्ष कौन बनी थी? अभी तक पहली, अगर पहली महिला अध्यक्ष पूछा जाए तो एनी बेसेंट थी 1917 वाले में अधिवेशन में, और पहली भारतीय महिला अध्यक्ष बनी सरोजनी नायडू कानपुर अधिवेशन में 1925 में। नेक्स्ट है, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किसने आ, किसने और कब की थी? तो 1924 में इसकी स्थापना हुई थी, कानपुर से हुई थी, और इसके जो एक संस्थापक व्यक्ति जो प्रमुख हैं वो हैं सचिंद्र सान्याल, और इसमें काफ़ी लोग बाद में अन्य शामिल हुए थे। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? एक नया वर्ड आ गया सोशलिस्ट बीच में, और बाकी सब वही है। तो ये 1928 में हुई थी। इसके संस्थापक थे चंद्रशेखर आज़ाद, मेन व्यक्ति, बाकी भगत सिंह वगैरह कई लोग शामिल थे इसमें। और ये जो स्थापना हुई थी सोशलिस्ट वाली, ये दिल्ली में हुई थी।
आगे चलेंगे, काकोरी ट्रेन एक्शन कब हुआ था? 9 अगस्त 1925 में। जो काकोरी एक ट्रेन, काकोरी नामक स्थान पर जो सहारनपुर से लखनऊ ट्रेन आ रही थी, वहाँ पे ये एक एक्शन लिया गया था क्रांतिकारियों के द्वारा ट्रेन लूट का, तो उसी में ये शामिल है। इसमें काफ़ी लोगों को फांसी भी दी गई थी। इसमें जो प्रमुख व्यक्ति हैं वो यहाँ पे हैं, चार लोगों को फांसी दी गई थी। इसमें से एक व्यक्ति जो है रोशन सिंह, इन्हें बमरौली डकैती केस में फांसी मिली थी, लेकिन ये उसी टाइम पे दी गई थी, इसलिए चारों साथ में पढ़ना है। तो राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी गोरखपुर में हुई थी, अशफाक उल्ला खां को फैजाबाद में हुई थी, रोशन सिंह को इलाहाबाद में हुई थी, राजेंद्र लाहिड़ी को गोंडा में फांसी दी गई थी। और इसमें जो तीन व्यक्ति हैं ऊपर वाले, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां और रोशन सिंह, इन तीनों का जन्म शाहजहांपुर में हुआ था। तो ये एक इत्तेफाक की बात थी, तीनों शाहजहांपुर में पैदा हुए थे। नेक्स्ट है, साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो भारत आया था तीन फरवरी 1928 को। अगर पूछा जाए साइमन कमीशन की नियुक्ति कब हुई थी, तो 1927 में ही इसकी नियुक्ति हो गई थी, लेकिन भारत आया तीन फरवरी 1928 में। इसके अध्यक्ष थे सर जॉन साइमन और ये सात सदस्यीय एक आयोग था सर साइमन कमीशन। इसमें कोई भी भारतीय शामिल नहीं थी, नहीं था, इसीलिए इसका विरोध किया गया। ये आया था 1919 के जो अधिनियम आया था उसका, उसकी जांच के लिए, लेकिन भारतीयों ने कहा अगर ये भारतीय अधिनियम की जांच के लिए आया है तो इसमें भारतीय भी शामिल होनी चाहिए, लेकिन इसमें कोई नहीं है, इसलिए हम विरोध करेंगे। जो भारतीय कम, साइमन कमीशन था, इसका विरोध के दौरान किस पे लाठी चार्ज हुआ था, बाद में उसकी मृत्यु हो गई, कौन महान व्यक्ति था? तो ये थे लाला लाजपत राय। इनकी लाठी चार्ज के दौरान उसके बाद लाठी चार्ज हुई, काफ़ी काफ़ी चोटें आई, बाद में इनकी मृत्यु भी हो गई। आगे चलेंगे, पूर्ण स्वराज की मांग कांग्रेस के किस अधिवेशन में की गई थी? तो उन्नीस सौ उनतीस के अधिवेशन में, जो कि लाहौर में हुआ था। इसके अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। वहाँ पे पूर्ण स्वराज की मांग की गई। और इसी के बाद इसमें डिसाइड किया गया था कि हर साल हम छब्बीस जनवरी को छब्बीस जनवरी को स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाएंगे। तो उसी की महत्ता को साबित करने के लिए जब हमारा देश आज़ाद हो गया, बाद में कांग्रेस का जो हमारा जो संविधान लागू हुआ था, तो भारत का संविधान लागू हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, जिससे हम उस दिन को सेलिब्रेट कर सकें। आगे चलेंगे, कांग्रेस के किस अधिवेशन में मूल आ, मूल अधिकार का प्रस्ताव स्वीकार किया गया था? तो ये 1931 के अधिवेशन में यह प्रस्ताव स्वीकार किया गया था, कराची अधिवेशन में। और इस 1931 के कराची अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट है, लखनऊ अधिवेशन 1936 के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे जवाहरलाल नेहरू। लखनऊ में हुआ था इसलिए इंपॉर्टेंट है। 1936 अधिवेशन के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू। कांग्रेस का एकमात्र सम्मेलन जो कि गांव में हुआ था, तो उन्नीस सौ सैंतीस का सम्मेलन जो कि फैजपुर में हुआ था। फैजपुर अधिवेशन कहाँ हुआ था? आ, ये पंजाब में है फैजपुर जगह, वहाँ पे ये अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ सैंतीस में। अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। दांडी यात्रा शुरू कब हुई थी, कब से कब तक चली? तो 12 मार्च से 5 अप्रैल के बीच अठहत्तर लोग गांधी जी के साथ चले थे और ये 1930 की बात है। साबरमती से दांडी तक की इन्होंने यात्रा की थी।
इसी में 6 अप्रैल को जब वहाँ पहुँचे तो इन्होंने नमक कानून को तोड़ा था। 5 अप्रैल को पहुँच गए थे, अगले दिन सुबह सुबह 6 अप्रैल को नमक कानून एक औपचारिक रूप से तोड़ा गया। उसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई औपचारिक रूप से। वैसे पूछा जाए सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी तो सीधे सीधे 1930 ही आएगा, कोई डेट नहीं आएगी। लेकिन एक औपचारिक शुरुआत अगर माना जाए तो 6 अप्रैल को नमक कानून तोड़ने के बाद हुई। आगे चलेंगे, मोतीलाल नेहरू ने नेहरू रिपोर्ट कब प्रस्तुत की थी? तो नेहरू रिपोर्ट मोतीलाल नेहरू की थी, जवाहरलाल नेहरू की नहीं। ये रिपोर्ट कब प्रस्तुत हुई थी? तो 1928 में, 1928 में। धरसना विद्रोह ये कब हुआ था? 1930 में धरसना विद्रोह हुआ था। प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930 में हुआ था, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931 में हुआ था, तृतीय गोलमेज सम्मेलन 1932 में हुआ था। और पूछा जाए किस किस गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने पार्टिसिपेट किया था, तो कांग्रेस की तरफ से गांधी जी ने केवल द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। इसके अलावा अगर पूछा जाए तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले प्रमुख व्यक्ति कौन थे, तो बी आर अंबेडकर थे और तेज बहादुर सप्रू थे। ये दोनों प्रमुख व्यक्ति हैं जिन्होंने तीनों गोलमेज में भाग लिया। आगे चलेंगे, गांधी इरविन पैक्ट कब हुआ था? तो 5 मार्च 1931 को हुआ था। इसी में इरविन ने, इरविन जो उस टाइम पे वायसराय था, उसने गांधी जी को एग्री करवाया था कि आप द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में पार्टिसिपेट करें, 1932 में जो हुआ था। आगे चलेंगे, चंद्रशेखर आज़ाद शहीद हुए थे कब? तो 27 फरवरी 1931 को, और जो अल्फ्रेड पार्क में, पार्क में जिसका नाम अब चंद्रशेखर आज़ाद पार्क है, तो ये 27 फरवरी 1931 को। भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी कब हुई थी? तो 23 मार्च 1931 में, 23 मार्च 1931 को लाहौर सेंट्रल जेल में इन्हें फांसी दी गई। और यहाँ पे जब द्वितीय, यहाँ पे जब गांधी इरविन पैक्ट हुआ था 5 मार्च 1931 को, तो लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इन तीनों लोगों की फांसी बच जाएगी, इन लोगों को फांसी नहीं होगी, गांधी जी मना लेंगे इरविन को कि इन, इनको छोड़ दिया जाए, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, तो इसलिए गांधी जी से सब लोग काफ़ी नाराज़ थे इसके बाद में। आगे चलेंगे, सांप्रदायिक निर्वाचन जिसे कम्युनल अवार्ड भी कहा जाता है, इसकी घोषणा कब हुई थी? तो 16 अगस्त 1932 को हुई थी, जिसमें अलग दलित निर्वाचन की बात की गई थी कि दलित निर्वाचन जो है अलग उसका क्षेत्र होगा। तो ये कब हुई थी? 16 अगस्त 1932। इसका गांधी जी ने काफ़ी विरोध किया था, इसमें आमरण अनशन भी उन्होंने उस टाइम पे जेल में थे तो वहाँ पे आमरण अनशन शुरू कर दिया था। इसके बाद एक पूना समझौता हुआ जिसमें गांधी जी और बी आर अंबेडकर के बीच में समझौता हुआ था। बी आर अंबेडकर ही अलग निर्वाचन क्षेत्र चाहते थे, तो दोनों लोग के बीच में समझौता हुआ 26 सितंबर 1932 को। नेक्स्ट है, भारत शासन अधिनियम 1935 द्वारा प्रथम चुनाव कब हुआ था? तो भारत शासन अधिनियम आया था 1935 में और इसके द्वारा पहला चुनाव 1937 में कंडक्ट किया गया। कांग्रेस के मंत्रिमंडल का सामूहिक इस्तीफा कब दिया गया था? तो सैंतीस में सब नियुक्त हुआ, चुनाव हुआ, उसके बाद उन्नीस सौ उनतालीस को इस्तीफा दे दिया कांग्रेस के जितने भी सदस्य थे सभी ने, क्योंकि भारतीयों को बिना उनकी परमिशन के द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटेन मतलब अंग्रेजों की तरफ से शामिल कर लिया गया था, इसलिए। नेक्स्ट है, इस खुशी में जो इन लोगों ने इस्तीफा दे दिया था, इस खुशी में किस दिन मुस्लिम लीग द्वारा मुक्ति दिवस मनाया गया था? तो मुस्लिम लीग ने 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को 1939 को मुक्ति दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया था। नेक्स्ट है, कांग्रेस का त्रिपुरी संकट कब आया था? तो ये उन्नीस सौ उनतालीस की बात है, 1939 की, जिसमें सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष बने थे, लेकिन बाद में उन्हें इस्तीफा देना देना पड़ा क्योंकि गांधी जी उनका विरोध कर रहे थे, उनका साथ नहीं दे रहे थे किसी काम में। वो चाहते थे पट्टाभी सीतारमैया अध्यक्ष बने, लेकिन सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष बन गए थे त्रिपुरी वाले अधिवेशन में, इसलिए उन्होंने बाद में इस्तीफा दे दिया सुभाष चंद्र बोस ने। उसके बाद जो अध्यक्ष बने वो थे राजेंद्र प्रसाद। उनके इस्तीफा देने के बाद राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष बने थे। आगे चलेंगे, सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब की? तो इन्होंने कांग्रेस से इस्तीफा देने के बाद 1939 में ही फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। अगस्त प्रस्ताव कब आया था? तो 8 अगस्त 1940 में आया था। द्वितीय इसमें एक प्रस्ताव अंग्रेजों की तरफ से दिया गया था कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद हम एक संविधान निर्मात्री सभा का एक प्रस्ताव रखेंगे और उसका निर्माण करेंगे। इसके अलावा जो भारत है इसको डोमिनियन स्टेटस देंगे, ये बहुत सारे वादे किए थे जिसको पूरी तरह से भारतीयों ने अस्वीकार कर दिया था। तो ये अगस्त प्रस्ताव कब आया था? 8 अगस्त 1940। नेक्स्ट है, व्यक्तिगत सत्याग्रह ये कब शुरू हुआ था? अक्टूबर 1940 में। और ये पहले जो सत्याग्रही बने थे व्यक्तिगत सत्याग्रह के, वो थे विनोबा भावे, दूसरे बने थे जवाहरलाल नेहरू। आगे चलेंगे, क्रिप्स प्रस्ताव कब आया था? 23 मार्च 1942 में आया था। इसमें कहा था कि कहा गया था अंग्रेजों की तरफ से कि युद्ध के बाद, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद हम भारत को डोमिनियन स्टेटस दे देंगे। इसको भी, क्रिप्स मिशन को भी भारतीयों ने और कांग्रेस ने अस्वीकार किया था। भारत छोड़ो आंदोलन कब आया था? इस टाइम पे जब ये क्रिप्स मिशन आया था तो भारतीय चाहते थे कि हमें पूर्ण स्वराज अब चाहिए, ये डोमिनियन स्टे, स्टेटस या फिर स्वशासन हमें नहीं चाहिए। भारत छोड़ो आंदोलन कब आया था? 8 अगस्त 1942 को शुरू हुआ था, ग्वालियर टैंक मैदान बम्बई से, बम्बई से ये शुरू किया गया। इसके बाद अगले ही दिन 9 अगस्त को ऑपरेशन जीरो आवर आया। भारत छोड़ो आंदोलन के जितने प्रमुख नेता थे सबको गिरफ्तार कर लिया गया था 9 अगस्त 1942 को। और इसमें किस प्रमुख जो व्यक्ति हैं जिन्हें किस किस जेल में रखा गया ये पूछा जा सकता है, तो गांधी जी, सरोजनी नायडू और कस्तूर कस्तूरबा गांधी को आगा खां पैलेस पूना में रखा गया था। इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू को पहले अहमदनगर जेल में रखा गया था, बाद में अल्मोड़ा जेल ट्रांसफ़र कर दिया गया था। राजेंद्र प्रसाद को बांकीपुर जेल में रखा गया था। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को बांकुड़ा जेल में रखा गया था। ये प्रमुख व्यक्ति हैं जिन्हें अलग अलग जेलों में रखा गया। नेक्स्ट है, सुभाष चंद्र बोस द्वारा अध्यक्षता किस किस अधिवेशन में की गई थी? तो दो अधिवेशन की इन्होंने अध्यक्षता की थी, एक था हरिपुरा अधिवेशन, दूसरा था त्रिपुरी अधिवेशन। हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने 1938 में की थी, त्रिपुरी की उन्नीस सौ उनतालीस में की थी। हरिपुरा जो है ये जगह है गुजरात में, त्रिपुरी है मध्य प्रदेश में। लाल किला मुकदमा किस किससे संबंधित है? तो आज़ाद हिंद फौज के सिपाहियों पर चला था मुकदमा 1945 को लाल किला मुकदमा के नाम से इसे जाना जाता है। इसमें जो ये सिपाही थे इनकी तरफ से वकीलों के अध्यक्ष कौन थे? तो भूलाभाई देसाई ने नेतृत्व किया था वकीलों का। इसमें जवाहरलाल नेहरू भी गए थे, तेज बहादुर सप्रू भी गए थे वकील बनने, वकालत करने इन लोगों की तरफ से। नेक्स्ट है, सी आर फार्मूला ये कब आया था? तो 10 जुलाई 1944 को आया था। किसका फार्मूला था ये? तो सी राजगोपालाचारी द्वारा ये फार्मूला दिया गया था 10 जुलाई 1944 को। वेवेल योजना कब आई थी? इसमें मुस्लिम लीग को एग्री करने के लिए कि आप विरोध ना करें ज़्यादा और अलग अपना जो पाकिस्तान की मांग हो रही थी उसको रोकने के लिए, भारत का बंटवारा रोकने के लिए ये फॉर्मूला आया था। वेवेल योजना कब आई थी? 14 जून 1945 को। नौसेना विद्रोह कब हुआ था? 18 फरवरी 1946 को। इसके बाद फिर कैबिनेट मिशन कब आया था, जिसमें कहा गया था कि हम एक कैबिनेट की स्थापना की जाएगी, अलग पूरा सब चीज़ ट्रांसफ़र होगा। तो ये किस में आया था, कब आया था ये कैबिनेट मिशन? 23 मार्च 1946 को, 23 मार्च 1946। मेरठ अधिवेशन जो कि 1946 में हुआ था, उस टाइम पे कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो जेबी कृपलानी थे। अगर पूछा जाए आज़ादी के समय कौन अध्यक्ष था, तो यही थे जेबी कृपलानी। नेक्स्ट है, संविधान सभा का चुनाव कब हुआ था? तो संविधान सभा जुलाई 1946 में इसका चुनाव हो गया था। इसके बाद मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस की कब मनाया गया था? तो प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मुस्लिम लीग ने मनाया था 16 अगस्त 1946 को, 16 अगस्त 1946। अंतरिम सरकार का गठन कब हुआ? तो अंतरिम सरकार 2 सितंबर 1946 में इसका गठन किया गया था और इस सरकार के अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट है, माउंटबेटन योजना कब आई थी? 3 जून 1947 को, जिसमें कहा गया था कि अब भारत का विभाजन करना ही पड़ेगा, यही एक लास्ट चारा है। फिर है भारतीय राष्ट्रीय अधिनियम कब आया था? भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम कब आया था? तो ये आया था जुलाई 1947 में और इसी के द्वारा जो है भारत आज़ाद हुआ। स्वतंत्रता प्राप्ति हमें कब हुई? 15 अगस्त 1947 को। तो ये सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा।